ये है पाकिस्तान का नमबर वन फ्रेशार्ट असामलिको नाजरीन प्रोग्राम इंसाइट के साथ मैं हूँ सिद्रा सत्थी नाजरीन किसी भी मौश्रे को तरक्य करने के लिए सबसे ज़्यादा एहम बात होती है कि वो इनसान अपने आप से कितना मुखलिस है और इसके साथ साथ वो अपनी सराउंडिंग में बसने वाले लोगों के साथ कितना मुखलिस है अगर इनसान अपनी जिमाधारी और परस की अदाईगी में ही कोता ही करे तो इनसान अपनी तो क्या मौश्रे की तरक्य कभी कर ही नहीं सकता अगर बात की जाए किस तरह से रिगर मौबाले कामयाब हो रहे हैं परवान चड़े हैं, अपनी काम्याबियों को सर करें तो उसके अंदर बात यहीं से शुरू होती है कि वो अपनी सोसाइटी के बारे में कितना सोचते हैं आज ऐसी ही शक्सियत को मैंने प्रोग्राम में मद्दू किया है जो के लॉयर भी है, सोशल अक्टिविस्ट भी है और अवाम के लिए दिल भी रखते हैं अवाम के लिए उन्होंने बे इंतिहा काम किये हैं दस साल तक सोशल अक्टिविस्ट रहे काम किये और अब तक उनका ये सफर जारी है मैं बात करी हूँ नाजरीन इस वक्त तवहीद जावेज सहाब की जिन्होंने पंजाब law college से जो है अपनी law की जिगरी कम्प्लीट की और उसके बाद से अब तक वो इस मौश्रे के लिए काम करें हैं उन्होंने बेशतर समाजी issues को जो है वो हल किया है और अब एक नई सुसाइटी वो 2011 में इन्होंने इस्टेबिश की थी जिसे अब वो बहतर तरीके से जो है वो इंटोड्यूस करने वाले हैं मसीही अवामी सुसाइटी नाम से इन्होंने एक सुसाइटी का इनिशेटिव लिया है आज इसे भी बात करेंगे और बात करेंगे दीगर चीजों पर जो के पॉलिटिकल इशूस हमारे मौश्रे में चल रहे हैं समाजी इशूस हमारे मौश्रे में चल रहे हैं टीसी सब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौशूद है वहीद जावेद सहाब सोशल आक्टिविस्ट है, इंसे बात करते हैं, अस्वाम लेकुम सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में आने के लिए और अपना कीम्ति वक निकालने के लिए, सर ये बिताएगा कि आज जज अर्शद मलिक जो हैं, उनको मौतल कर दिय गया है, आपनी समझते के हर मौश्रे में एक इनसान जो है, वो अपने फर्ज की अदाईगे के लिए मौजूद है, तो क्या उन्होंने जो किया, वो उनके फर्ज से कोता ही थी? बहुत बहुत शुक्रिया, सबसे पहले आपने मुझे दावत दी और यहां पर बात करने का मुकार परहम किया, जहां तक बात है जजज सहाब की, अर्शद मलिक सहाब की, तो बिंग अ लॉयर मैं समझता हूं, कि हम जो भी इनसान है, चाहे कोई जज है, चाहे चीफ थिंग तरहा है जैसे किसी भी इनसान के ओपर है, तो अगर किसी ने भी कानुन की खिला वर्जी की है, य ogl मुझे आज है गला है, तो जिसमे में जो कन्विक्ट है, मुल्जिम है, जिसमें पीजी तरह की मुव parallels कि साथ झाल है, बातjsी आप्ब्स रवाबत में या मश्योव देते हुए ये किसी भी तरह से अगर उनका कॉंडक्ट जुडिश्री समझती है कि वो ठीक नहीं था तो मैं ये समझता हूं कि उनको उसकी बरपूर उसके उपर उनको एक्शन लेना चाहिए था और उन्हें लिया है और जुडिश्री को हमेशा इस मलक में जुडिश्री ने थाबित किया है कि वो हक और सच के साथ खड़े होते हैं और उन्होंने हमेशा अला अद्लिया ने खुद से कुर्बानिया दे कर मेरा ख्याल है कि इस बात को उन्होंने बावर करा है इस मलक में कि हम अज़ाद है और इसके बाद ये बात साफ हो जानी चाहिए कि जुडिश्री अजाद है क्योंकि जुडिश्री ने अपने उपर लगे हुए चंद रोज से जो इल्जमात लग रहे थे मुटलिफ सोशल मीडिया के ओपर वीडियोज चल रही थी मलक साब के खिलाफ तो आई थिंग के उनको भी मुका मिलना चाहिए वो अपनी सफाई दें उन्होंने कैफे डेविट दिया हुए है कोट में उन्होंने इस बात की बरमला तरदीद की है कि मैं इसमें इन्वाल्व नहीं हूं लेकिन अगर वो नहीं है तो उनको पहले जरूरी एकदाम ये था कि वो इससे अपरे उखदे से सुबगदोश होत अगर वीडियो बनाई गई है तो क्या किसी की खुफिया वीडियो बनाना इस तरहां से ये कानून के तकाजों के अंदर मतलब क्या समझगा दाता है इस बात को देखें वैसे तो अगर एकदार में आप देखें तो ये बात दुरूस नहीं है कि आप उसकी किसी की वीडियो बनाएं या कुछ करें लेकिन अगर आप ये देखें कि अगर कोई क्राइम हो रहा है अगर कोई जराइम हो रहा है तो उसकी अगर आप वीडियो करते हैं तो उसके उपर सजा और जजा का फैसला करें तो मेरा ख्याल है कि एच्छा अमल है लेकिन हमें इस बारे में भी ये तो अब जब उसका फॉरेंसिक होगा उसके उपर अब दो नेरेटिव्स हैं एक पार्टी कह रही है कि वो सही है अरशिद मलिक साब का नेरेटिव ये है कि उसको टेंपर किया हुआ है तो आइ तिंग इसका फॉरेंसिक होना चाहिए और जिसका हमारी वजीर इतलात उन्होंने भी बात किये इसके उपर तो आइ तिंग गौर्मेंट भी इसके उपर फॉरेंसिक करवाना चाहती है और अब तो जुडिश्री ने भी इसके उपर नोटिस लिया तो इसका दूद का दूद और पानी का पानी हो जाना चाहिए अच्छा आप देखें ना आपने मौशे में दस साल से आप इन ही इशूस पे काम करें आपने समझते के पाकिसानी मौशरा जो है वो बुरी तरहा फेल हो चुका है सोशल इशूस को ओवर कम करने पर बिल्कुल आपने सही बात उठाई है और इस तरह के बेंतहा इशूस हैं जो मौशरे के अंदर आप रोज की बन्याद पर अब तो इतना हम संगदिल हो चुके हैं कि अगर आप कोई बात सुनती हैं या मैं कोई बात सुनता हूँ तो हम बस एक मिनट के लिए उसको सोचते हैं और उसके बात दूसरी बात करना शुरू कर देता है तो हम खोजाती तोर पर भीख्रके हम अब कुछ जादा अब effort नहीं करते हैं और इस सब की वजाई ये है sail जो इस तरह के काम होते हैं उसके बात सजाएं नहीं दी जाती कानौन की बालादस्थंटी नहीं होती अगर ये कानौन की बाला ज़स्ती हो, सजाएं हो, इसको अशोर कराया जाए, जिम्मदारों को पता हो अब डक्टर को पता है, कि मैं पिम्स का डॉक्टर हूँ, डॉक्टर को पता है, कि मैं एक जिम्मदार हस्पिताल में बेचे हुए है लेकिन वो पावर्फुल है लेकि स्कैंडल जातर पिम्स के ही क्यों बनते हैं फिर देखें ना जितनी उंची दुकान तो इतना फीका पक्वान वाली बाता जाते हैं सरकारी हस्पितालों में आप भी बहतर जानती हैं कि जिस तरह से वो काम करते हैं और वो इतने ज्यादा पावरफुल हो चुके हैं कि वो गरीब को तो कुछ समझते हैं नहीं है और जिस तरह से अब उन्होंने को ब्लैक मेल के किया रखा है हड़तालें करके लॉक डाउन्स करके एमरजनसी में पेशिंट्स हमने खुद देखा है कि बिचारे माएं जनम दे रही हैं बच्चियों को हस्पितालों के बाहर और डॉक्टर्स उनका इलाज नहीं एक ब्लाड टेस्ट के लिए आपको तकरीबन दो-दो महीने पहले अपॉइंट्मेंट लेनी पड़ती है तो यह देखे ना कि मर्स तो इस तरह से बढ़ जाता है और फिर मर्स नासूर बन जाता है जिससे फिर खतम भी नहीं किया जा सकता तो कौम के मसीहा अगर इस तरह से अगर करेंगे तो मेरा ख्याल है कि हमें सजा और जज़ा का निजाम को बहुत स्ट्रॉंग बनाना होगा मैं आपको अभी कली हमें पता चला कि फैसलाबाद के अंदर एक बच्चा है बादल मसीह उसकी महस बारा साल उमर है और उसने अपने घरवालों की कफालत के लिए तो उन्हों ने उसको एक कबाल खाने के उपर उनको वहां पर भरती करवाया ताके वो घर की कफालत कर सके और सिला क्या मिला कि उसके मालेक के उसके उपर तरफेंगि लिए उसका जियाती का निशीना भी बनाया और उनकी कहीं सुनवाएी भी नहीं होती अर जब दिकाता है है वो सेनिटरी वर्किंग से वाबस्ता हैं और वो एक चोटी कम्यूटी से तालुक रखते हैं तो हर तरह से उनको डिस्क्रिमिनेशन का निशाना बनाया जाता है तो मैं इन सब बातों का मेरा ख्याल कि हम इस तरह की शिव करने के अचे अचा रहें कि अच्छा यह बताईगा कि आ गदा पर क्या होगा एक अप detibilidad पर्शॐग सेयोतई तो समय कि आृज क कादा रहे हैं कि रहा है यह यह इन्धार ुप ने नमा तक पर ऊनका हम रहे है हमारा क Walpi तैने सुसाइटी है अब हमारे पास तक्रीबन 400 के करीब खानदान है जिनके साथ हम मिलकर उनकी development के लिए काम करते हैं और इस बार हमने इसको थोड़ा सा different इसलिए रखा है कि हमने इस मुलक के अंदर बहुत सारा welfare के उपर काम किया बहुत सारे लोगों की हमने माली support देखी लोग करते हैं बाहर के मालिक से आती है लेकिन वो ऐसा ही है कि हम किसी को मचली दे रहे हैं लेकिन अब हम उने मचली पकड़ना सिखाना चाहते हैं ताकि वो खुद से मचली पकड़े और वो खाएं क् tecnología एक्सक्राइध की है यह थे सुखनार की है आगर यह बसुर्स सके आइछạt आपकी अगर यह का मेरा, हम एगर आप विज को दिखा देंग गिजर अगर अप यह ब्रॉश्युक्त हैं और यह मसी brat स्थिक्ट कök आमसह भी है और इसके अंदर हम यह सब kोर्षेस हैं जो हम करते हैं जो बिलकोल फ्री आफ कास्ट हैं इसमें हम इंगले सिखाते हैं थूइंग के कौर्षेस्टोय thereby कम्पिटर एज्यूचन देते हैं तो we would like to make a bakery further हम उनके लिए एक bakery बना कर देना चाहते हैं ताकि वो bakery बनाए और business करें और उसके बाद हम अगर कोई beautician है तो कोई बच्चे हैं और वो beauty का काम करते हैं वो beauty लड़कियां बनती हैं तो हम चाहते हैं कि उनको पहली दफ़ा हम beauty paulers बना कर दें ताकि उसके अंदर वो अपने छोटे रोजगार को आकर सके और मैं समझता हूँ कि अगर हमने रावल पिंडी और इसलामबाद में हम समझते हैं कि हम अगले आने वाले दो सालों के अंदर तीन हजार entrepreneurs बनाएंगे इन्शालाव बल्कु मैं इस पार में बात करोगी आएंगे बस परेक के शारी करेंगे चिन असे तो इस बात करेंगे, यहाँ बात वाटों के शटूलाई बेर जारी करेंगे वेल्कम बैक नाश्रीन ब्रेक से पहले हम बात करें थे मसीही अवामी सुसाइटी के बारे में इन से मजीद जानते हैं कि मसीही अवामी सुसाइटी आखरकार है क्या सरी बिताएगा कि ये सुसाइटी आखरकार है क्या किस तरहां से ये अमल में आई और आपने जब इसको स्टैबलिश किया तब से अब तक आप क्या समझते हैं किन किन मुश्कलात का सामना करना पड़ा है जी मसीही अवामी सुसाइटी एक सुसाइटी है जो कि नॉन प्रॉफिट है और यह हमने रिजिस्टर करवाई थी 2011 में 2011 में हमने से रिजिस्टर करवाय था लेकिन प्रैक्टिकली हमने इसके उपर काम शुरू किया 2016 में और जब 2016 में इसके उपर हमने काम शुरू किया तो अबिसली जो हम प्लैन्स बनाते थे वह रिलिस्टिक तो नहीं लगते जब शुरू में इस चीजें होती हैं तो वह आपको लगता है कि यह बहुत मुश्किल है और इसमें पता नहीं कैसे इनिशियट होंगी लेकिन शुरू से हम मेरे वालिद साब जो हैं वो भी पॉलिटिशन हैं तो उनकी भी मैं देखता था कि वो जैसे अपने लोगों के लिए क्रिस्टिन्स के लिए दर्द रखते थे और उनके लिए जो काम करते थे और बहुत मेंद करते थे उनकी डिवलिपमेंट के लिए तो उसकी तरह वो जनाइटिक ही है शायद तो मुझे भी बहुत बौज था और यह था कि हम कम्यूनिटी के लिए कुछ करें और हमारी कम्यूनिटी के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो शायद आला तालेम हासल नहीं कर सकते जो शायद पढ़ नहीं सकते जिनके पास रोजगार के अच्छे मुआके नहीं होते जिनकी फैमिली उनको बहुत सारे अच्छे अच्छे स्कूलों में नहीं भेज सकती यह टेकनिकल एजुकेशन सेंटर्स में भेज सकती जो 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 बहुत सेंटर्स के इस पास्टर्स में भेज सकते आपका है तो यह कैसे आपने कैसे आपने इसको टार्गेट को अचीव करना है किस तरहां से करना है हमने यह सोचा है कि अगर हम छोटे छोटे बिजनसे जैसे हम अगर बेकिंग कुछ पचास लोग सीखते हैं हमसे और हमारे पस बहुत एक्सपर्ट अच्छे टीचर्स हैं जो बड़े अच्छे तरीके से सिखाते हैं तो हम उनके लिए वहाँ पर बिजनस जिनरेट कर सकते हैं स्वाल कॉर्टेज इंडस्ट्री वगेरा और चोटी बुटीक्स हो सकती है चोटे वो अपने घर के किसी एक रूम को करके अगर अची स्टेचिंग आती या ची ये काम आता तो उस से कर सकती है ने अचेशन है तो वो इनिशली इक घर के आक कमरे को यूज कर सकती है हम उननकी थोड़ी से हrefकर सकते हैं ताके वो इसको करें और अब भी तक हमारे पास थकरीब Malays कारीब लोग हैं जो हमारे साथ यह काफी या तो कर चुके हैं या कर रहे हैं अच्या, वही जो करके गए हैं, वही स्किल्स देंगे आगे कुछ हमारे पास permanent staff है और of course जो लोग करके गए हैं वो भी उन में से भी लोग जो देना चाहते हैं तो भी फिर हम उनको भी involve करते हैं ताके वो दूसरों को भी दें और फिर उनी की वज़ा से हमारे पास पहले एक से दो करना मुश्किल होता है लेकिन जब आपके पास तीन च लिकीन है कि हम बहुत सारा काम इसमें कर चुके होंगे और लोगों को इस आदत से निकालना है हमने कि आपने बस महद यही सोचना है कि हमारा कुछ नहीं हो सकता आपने खुद करना है जब तक आप खुद नहीं करते अपने हाथ से काम नहीं करते तो आपका कुछ भी नहीं सकता है लेकिन हमारी कम्यूनिटी में तो खास तोर पर यह एक अंसर बहुत बढ़ा है कि अगर बिलीव जो है उसका बहुत डेफिसित है यह तो मैं करी नहीं कर सकता है नाममकिन है नाममकिन है जैसे अभी पाकिसान के हालाद इस वक्त चल रहे हैं तमाम लोग यह समझते हैं कारुबार में इंवेस्ट करना तो बड़ा मुश्किल है लेकिन अगर आप देखे हैं तो मेहंगाई तो दीगन ममालिक में भी है आप इंगलंड देख लें आप बैंककोग देख लें यह वेरी एक्सपेंसिव मगर वहां पे भी लोग काम कर रहे हैं वही आप पली बात है आपका जस्बा हो आपके अंदर जस्बा कुछ करने का हो तो फिर आप वह अचीव कर लेते हैं जैसे आपने शायद जीरो से शुरू किया हो लेकिन आप आज उस टारगेट पे खड़े हैं जहां आपको अपनी मन्जिल करीब दिख रही है अच्छा ये बताएगा कि जैसे हम पहले भी सोशल इशू की बात कर रहे थे इससे मौश्रे में ये जो एक गैप आयावा है मतलब एक नौलिज गैप बीच में आ जाता है कि आपके पास अगाही है चीज़ का आपको पता है लेकिन आप उस चीज़ के लिए काम नहीं कर पा रहे हैं तो ये आपनों को ने सिर्फ слож गर के काम करती है तो उसके पास पिर भी चार फ्वांच घंटे बच जाते हैं कि वह कुछ कर सके और उसको हमने बताना है कि उस आप 4,5 घंटे को यूटलाइस करें कैसे अपने खांदान के उपर जो इसमिंगाईी का बोज़ प्रसे कीसे काम कर सकती आप कैसे आपके बच्चे कैसे participate कर सकते हैं Actually, वो काम करना चाहती हैं और कर सकती हैं लेकिन they don't know the way तो हम उनके लिए एक रास्ता बने हैं हम उनको बताना चाहते हैं कि आप करें बाकी जहां तक रही पाकिस्तान में बिजनस के हलात और unstability की तो वहां पे उसके उपर मेरा ख़ल सबसे बड़ी जो मेन बात है वो जब एकड़ार की तबदीली हुई तो उसके बाद जो नहीं हमारी हकूमत है वो शायद वो इतमाद उसको maintain नहीं कर पाई और शायद इतमाद की फिजा नहीं थी dollar was increasing मतलब continuously वो increase होता जा रहा है हमारी आज जो IMF वाली payments थी बाकी थी वो आ नहीं थी रही तो business community में एक बहुत हल चल है मैं खुद पिछले कुछ 8-7 सालों से imports and exports के business से वाबस्ता हूँ हमारी JP enterprises के नाम से company है तो मैं उसमें मैंने देखा business community में कि ये एक uncertainty है उनको uncertainty है उनको समझ नहीं आ रहा है कि हो क्या रहा है और बाहर वाला business man तो कभी भी नहीं आएगा इन हलात के अंदर तो I guess कि लेकिन उसका मतलब ये नहीं होता कि lockdowns किये जाएं हर्तालें की जाएं जलाओ गिराओ किया जाएं महजब माशिरों में ऐसा नहीं होता क्योंकि अभी business community तो ऐसी community है जिसके साथ ये 13 जुलाई को जो इनका shutter down हर्ताल करने का ऐलान है वो भी शायद इसी वज़ा से अपने मतालबात मनवाने के लिए लेकिन आप जैसे कि मतलब आप खुद सोशली काम करें आपको नहीं लगता कि वो जो lockdown करेंगे उसे एक आम अवाम के लिए कितने मुश्किलाथ होंगी जब उनको रोटी नहीं मिलेगी वो दुकाने बंद होंगी तो सौदा सल खतम हो गया उसमें उनको उसकी हमसूल में कितनी मुश्किलाथ होंगी आप नहीं समझते कि यह जमेदार शेहरी का तो यह काम नहीं है बिल्कुल सही कहरे है कि आप रोटी दुकान पे कोई चीज़े नहीं मिलती लेकिन अगर कोई फैक्टरी बंद हो जाती है तो उसमें डेली वेजिस वाला जो मलाजम है जिसने उसी दिन पैसे कमा कर अपनी बचे को दूद पिलाना है जिसने उसी दिन पैसे कमा कर अपनी मा की दवाई लेनी है जिसने उसी दिन पैसे कमा कर अपनी बीबी को हॉस्पिटल लेकर जाना है उसकी तो गई वो बिचारा तो ना हॉस्पिटल जा पाएगा ना उसका बच्चा दूद पी पाएगा तो इसलिए मुझे लगता है कि हमें सब को अभी ये मौका है कि हमें सब को रिस्पॉंसिबल होना है सिर्फ अपने लिए नहीं जीए सुसाइटी के लिए जीए है यह हमारा मुलक है और यह वो मुलक है जो 60 और 70 में हम यह सारे एशियन मुमालिक जिनका थाईलाइंड का अपने बात की मिलेशिया के बात की हम इन से आगे थे क्या वज़ा है कि वो इतना आगे निकल गे और हम इतना पीछे रहागे प्यूकि उनमें आपस में इतिहाद है और इसलिए आपने मसीही अवामी जो सुसाइटी है उसका जो है वो इनिशेटिव लिया है आखिर में आपसे सवाल करना चाहूंगी क्या विज़न है सुसाइटी का क्या अचीव करना चाहते हैं नाजरीन को कुछ बताएगा मैं परसनली मैं चाहता हूँ कि हमारे जितने भी खवातीन इस मुलक के अंदर हम चाहते हैं कि वो खवातीन जो हैं वो बाइखतियार हो उनको वो खुद से अपने काम काच कर सके हम चाहते हैं कि जो नोजवान हैं हमारे वो फारिग ना बैठें वो अगर वो एजूकेशन नहीं हासल कर सके तो वो स्किल्ड हो हम चाहते हैं कि इस मुलक के अंदर हर शहरी बावकार हो एक दूसरे से इज़त करें प्यार करें हम इस मुलक के लिए काम करें अपने लिए तो सबी जीते हैं आए हम इस मुलक ने इतना कुछ हमें दिया तो हम इसके लिए भी कुछ करें बहुत बहुत शुक्रिया आपका अप मेरे प्रोग्राम में तश्रीफ लाए और अपने कीमती वक्त में से आपने मुझे वक्त दिया सर मैं आपको बहुत जादा जो है बेस्ट ओफ लग कहना चाहूंगी अपने समिशन के लिए और इसी तरह आप जिससे लोग मौश्रे में अगर हो तो ये मौश्रा किसी का मोहताज नहीं होगा महिंगाई तो क्या है इस मुल्क को इस मौश्रे को कोई चीज तंग नहीं कर सकती अगर आप जिससे लोग जो हैं इस मौश्रे में सब के लिए आगे बढ़ें हम एक community है, हम एक society है, हमें मिल के काम करना है, इस मुल्क के लिए हमें काम करना है और यही मुल्क हमारी धर्ती है और इसी की बगा हमारी बगा है इसी के साथ मैं सिदर से इंसाइट चाहती हूं, जासत, Allah अफेज अप्रा चाहती है